Hello friends, this is Gautam Pandey, welcome to Forum IAS. दोस्तों, BACK2SCHOOL के सेशन में फिलहाल हम मॉडर्न इंडिया डिस्कस कर रहे हैं और चैप्टर 4 हमारे साथ है। एक सेक्शन हमारा बच गया था, उसे आज डिस्कस कर लेते हैं इस वीडियो में। तो लास्ट सेक्शन हमारा कौन सा है उसे देख लेते हैं, हेडिंग देख लेते हैं। हेडिंग है Dalhousie and their policy of annexation 1848 से लेकर 1856 के बीच में। Dalhousie इंडिया कब आया और उसके टाइम में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट काम हुए, इस चैप्टर में जो डिस्कस किया गया उसे देखते हैं। देखिए देखिए Dalhousie गवर्नर जनरल बनकर इंडिया में 1848 में आया और जब ये इंडिया आया तब से इसका सबसे प्राइम मोटिव क्या था, पूरे एरिया पे जो इंडिया में जो एरिया बचे हुए थे जो डायरेक्टली उनके अंडर में नहीं थे उसे एक्वायर करना। और इसने आते आते ये डिक्लेयर भी किया कि जो इंडियन नेटिव स्टेट्स हैं अब उनका एग्जिस्टेंस जो है वो कुछ समय की बात है, उसके बाद हम देखेंगे पूरा का पूरा अपने अंडर में कर लेंगे। तो इसने आते ही ये क्लियर कर दिया था कि ये क्या करने वाला है, इसके लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टूल्स भी यूज करता है उसे डिस्कस करेंगे। देखिए देखिए जब इंडिया आया तो इसने कहा कि जितने भी इंडियन नेटिव रूलर्स हैं उनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है वो पूरी तरह से फेल्योर है। फेल्योर क्यों? कि जो कि हमारा जो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है वो फार बेटर है जो इंडियन रूलर है उनसे। इसके पीछे कारण क्या होगा समझिए। इनके पीछे एक ही कारण इनका था, उस समय तक जो इनका एक्सपोर्ट था वो डिक्लाइनिंग फेज में चला जा रहा था। हमने पहले भी डिस्कस किया आपके साथ कि जो बैटल के चक्कर में उनका जो डेप्थ था वो बढ़ता चला जा रहा था, उन्हें प्रॉफिट ट्रेड नहीं हो रही थी। ऐसे कंडीशन में जो नेटिव स्टेट थे वो उनके लिए एक प्रॉब्लम बनते जा रहे थे। जो कि एक्सपोर्ट होना था वो हो ही नहीं पा रहा था क्योंकि बाकी टाइम में तो ये लड़ाइयों में लगे रह रहते थे। इसलिए ज़रूरी था कि एडमिनिस्ट्रेशन के नाम पर पूरा का पूरा एरिया, एरिया अपने अंडर में कर लें। तो देखिए क्या होता है। दूसरी तरफ क्या था कि जब तक Dalhousie इंडिया आया था, जो इस समय तक ब्रिटिशर्स को ये समझ में आ चुका था कि जो भी उनके अंडर में एरिया आया था, जैसे हैदराबाद हो, मैसूर हो, हमने अवध को देखा, तो इन लोगों से जितना उनकी हेल्प मिलनी थी या जितना प्रॉफिट होना था वो हो चुका था, इससे ज़्यादा उनसे कुछ निकाला नहीं जा सकता। जैसे क्या कहते हैं, नींबू को कितना निचोड़ेंगे आप, एक लिमिट के बाद क्या होता है उसमें रस खत्म हो जाता है। सेम चीज़ यहाँ पर होता है। अब जितना इनमें रस था उन सारे रस को पहले ही ब्रिटिशर्स निचोड़ चुके थे, इसलिए इनका ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनके लिए बचा नहीं था। एक ही रास्ता क्या था, अब डायरेक्टली अब इनके ऊपर रूल करें ताकि जो उनका एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी अपने अंडर में ले लें। तो इसी कंटेस्ट में Dalhousie आगे बढ़ता है। देखिए क्या होता है। Dalhousie की एक पॉलिसी थी doctrine of lapse. Doctrine of lapse जो कि हमने पहले भी आपसे डिस्कस किया था कि जो हमारा अलायंस वाला सिस्टम था, सब्सिडरी अलायंस, जिसे हमने पहले ही डिस्कस किया। सब्सिडरी अलायंस में क्या करते थे, ये लोग जाते थे वहाँ पर अपने रेजिडेंट वगैरह रखते थे, अपनी आर्मी रखते थे उनके यहाँ पर, और उनके जो इंटरनल मामले थे या एक्सपोर्ट वाले मामले थे, जो दूसरे लोगों से उनके रिलेशन थे वो डिक्लेयर करते थे। ये कौन डिसाइड करता था, ये लोग डिसाइड करते थे। तो उसी कंटेक्स्ट में अगला जो अगला स्टेप बोलिए क्या हुआ कि अब डायरेक्टली अब पूरे एरिया को अपने अंडर में करें, इसके लिए इन्होंने doctrine of lapse लाए। तो ये doctrine of lapse क्या है उसे जरा समझ लेते हैं। देखिए doctrine of lapse में Dalhousie ने यह डिक्लेयर किया कि अब किसी भी रूलर का जिसका कोई नेचुरल कोई हेयर ना हो, बारिश ना हो, बारिश में भी कौन, सक्सेसर में भी सन होना चाहिए, फीमेल नहीं होनी चाहिए, गर्ल नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उस समय तक हमने क्या देखा, सक्सेसर किसे माना जाता था, सन को माना जाता था, ना कि गर्ल को माना जाता था। तो अगर किसी का रूलर का कोई सन नहीं है तो ऑब्वियसली क्या होगा, वो जो एरिया होगी अब ब्रिटिश कंट्रोल में आ जाएगी। और कुछ मामलों में क्या देखेंगे हम कि जो सक्सेसर भी होंगे, आप उसे एडॉप्ट भी करेंगे तो एडॉप्टेशन के बाद भी वो रूलर बनेगा या नहीं बनेगा वो डिसाइड कौन करेगा, ब्रिटिशर्स करेंगे। ऐसा नहीं कि आप किसी को अडॉप्ट कर लेंगे तो आपको सक्सेसर बना देंगे, ऐसा नहीं था। ये डिसाइड करने का पूरा का पूरा राइट किसके पास होगा, Dalhousie के पास होगा, जो गवर्नर जनरल है उस टाइम। तो ऐसे में समझिए डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फॉर्म में उन्होंने एक पॉलिसी यही चलाई कि अब कैसे भी करके पूरे एरिया को हम अपने एक्वायर कर लें। यही हमारा doctrine of lapse कहलाया। देखिए इसके अंडर में सतारा 1848 में और नागपुर और झांसी 1854 में एक्वायर कर लिया गया पूरा का पूरा अपने अंडर में। झांसी वगैरह हम डिस्कस करेंगे, रानी लक्ष्मीबाई को जब हिस्ट्री के डिटेल में जाकर देखेंगे या ये किसी एनसीईआरटी किसी चैप्टर में आएगा तो वहाँ डिस्कस कर लेंगे। तो इन चक्कर में हम देखेंगे सतारा, संबलपुर, जौनपुर, ये नागपुर, झांसी जो भी हैं सब इनके अंडर में आ जाते हैं। तो यहाँ तक आते आते देखिए doctrine of lapse पूरी तरह से इनका इंप्लीमेंट होने लगा। आगे देखिए क्या होता है। Dalhousie की एक और पॉलिसी थी। अब यहाँ पर आकर इसे ये समझ में नहीं आता था कि रूलर जब वास्तविक रूलर जो रियल रूलर हैं, ब्रिटिशर्स हैं, तो ये राजा महाराजा जो लोग बन के घूम रहे हैं, इन्हें हम इनके टाइटल क्यों रहने दें, या जो हम इनके पेंशन दे रहे हैं जिस पे हमें बहुत पैसे खर्च करने पड़ रहे हैं, तो उसे क्यों ना समराइज किया जाए या कम किया जाए। तो इसलिए इसने जो रूलर थे उनके पेंशन बंद करना स्टार्ट किया और उनके जो टाइटल थे, अवध के नवाब हैं या फिर नवाब वाली, राजा महाराजा वाली जो टाइटल्स होते थे वो उन्हें हटाने लगा। और देखिए क्या किया इसने, जो कर्नाटक के रूलर थे उनके, सूरत के रूलर के और नवाब जो थे अवध के, इन सब के टाइटल को इसने छीन लिया। और टाइटल अब बिना टाइटल के आप समझिए उस समय तक क्या था, एक बहुत बड़ी क्या हुई उनके लिए इंसल्ट हुई। जो लोग राजा महाराजा बन के घूम रहे थे, नाम के आगे राजा धीराज महाराजा धीराज लग रहा है, उनके नाम से अचानक क्या होगा, टाइटल हट जाएगी, तो उनके लिए बहुत बड़ी इंसल्ट हो गई एक तरह समझिए। और देखेंगे हम क्या कि जब बाजीराव डेथ हुई, बाजीराव सेकंड की, not first की, बाजीराव सेकंड हमने देखा था कैसे ब्रिटिशर्स के जाके पाले में बैठ गया था। तो ऐसे में पूरी की पूरी इसने जो सॉवरेनिटी थी उसे इसने ब्रिटिशर्स को दे दिया था। यहीं पर बाजीराव की डेथ होने के बाद Dalhousie ने जो इसका सक्सेसर था नाना साहेब, उसे पेंशन देना या फिर जो उसके जो राजा वाले जो उपाधि थी, टाइटल थी, वो सारे छीन लिए। अब इसके बाद क्या हुआ, किसी को कोई पेंशन नहीं मिलेगा। तो समझिए जितने इंडियन रूलर थे उन्हें क्या समझ में आ रहा था कि अब हमारे पास जो भी था, छोटी मोटी बची क्या थी, प्रेस्टीज तो बचा था, बाकी तो कुछ बचा नहीं था उनके अंडर में, ना एरिया बचे थे ना पैसे बचे थे। तो एक जो टाइटल लेके वो घूम रहे थे वो भी Dalhousie ने उनसे छीन लिया। लॉन्ग टर्म में हम देखेंगे यही लोग क्या होंगे, धीरे धीरे 1857 के रिवोल्ट के लिए एक पूरा का पूरा बैकग्राउंड बनता जाएगा, तो उसे अलग हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर तक हम इतना समझ लेते हैं कि Dalhousie ने उनके टाइटल वगैरह जो भी थे उन्हें हटा दिया। देखिए आगे क्या होते हैं।
बचा कौन था? एक बड़ा एरिया बचा हुआ था अवध। अवध जो नॉर्थ में पहले से हमने देखा कि ब्रिटिशर्स यहाँ तक आ चुके थे, बक्सर बैटल ऑफ बक्सर के बाद हमने देखा था कैसे पूरा का पूरा अवध उनके अंडर में ही आ गया था। तो अभी पूरा का पूरा Dalhousie चाहता था कि कैसे भी करके अवध को अपने अंडर में कर लिया जाए, लेकिन अवध को अपने अंडर में करने के लिए जो उसका doctrine of lapse था उसके जो भी रिक्वायरमेंट्स थे वो फुलफिल नहीं कर पा रहा था अवध। जैसे कैसे, देखिए क्या था कि बैटल ऑफ बक्सर के बाद से हमने देखा कि जो अवध है उनके लिए पूरी तरह से लॉयल बना हुआ था, उनकी सारी बातों को मान रहा था और डायरेक्ट तौर पे कहिए कि वही रूल कर रहे थे। दूसरी तरफ जो उनका नेचुरल हेयर था, जो सक्सेसर था, वो बहुत सारे थे, एक नहीं थे बहुत थे। तो ऐसे में समझिए क्या है, उन्हें आसानी से हटाना, उनके एडमिनिस्ट्रेशन पर कब्जा कर पाना Dalhousie के लिए आसान नहीं था। हम देखें क्या, तो Dalhousie ने एक तरीका निकाला। फाइनली उसे लगा कि आखिर कैसे अवध को अपने अंडर में किया जाए। भाई कोई कोई जो भी है सारी बातें हैं, इसके पास सक्सेसर भी हैं, एरिया भी है, टाइटल भी हमने हटा लिया, फिर भी ये नहीं मान रहा। तो ऐसे में इसने कहा कि जो अवध के लोग हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब हमारे ऊपर है, क्योंकि हम यहाँ लंबे समय तक क्या कर रहे हैं, आपको हेल्प कर रहे हैं, तो आप जो भी एडमिनिस्ट्रेशन चला रहे हैं वो आपका एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह से फेलियर है। यहाँ तक आते आते ब्रिटिशर्स को क्या लगने लगा था कि वो डायरेक्ट रूल कर रहे हैं। अब जो पीपल्स हैं उनके लिए कौन है प्रोटेक्टर, कौन है, ब्रिटिशर्स हैं, ना कि नवाब हैं। तो इसी बात को इसने ग्राउंड बनाया और कहा कि अवध के जो नवाब हैं हमारे वाजिद अली शाह, वो उनका एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह से फेलियर है। जो भी पब्लिक है, पीपल हैं, उनकी लाइफस्टाइल पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है, इकोनॉमी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, लोगों के लिए प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। तो इसी बेस पर हम वाजिद अली शाह को इनके पद से हटाते हैं और डायरेक्ट तौर पर रूल करना स्टार्ट कर देंगे। और करते भी ऐसा 1856 में आकर अवध को अपने अंडर में कर लेता है, एक्वायर कर लेता है doctrine of lapse के माध्यम से। तो समझिए देखिए यहाँ तक आते आते क्या है, अब अवध भी इनके अंडर में आ गया। तो ये कहा जाता है कि जो नवाब साहब थे, ऐसा नहीं कि बहुत शरीफ थे, बहुत अच्छे इंसान थे और जनता के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे थे। ये उस समय के जितने भी रूलर थे उन्हीं की तरह ही सेल्फिश और जो लैविश लाइफ जीने वाले लोग थे वैसे ही लाइफ जी रहे थे, और जनता की जो भलाई है, उनके लाइफ से, उनसे इनका कोई लेना देना नहीं था। सेम दूसरी तरफ क्या है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी ब्रिटिशर्स की, क्योंकि हमने देखा एटीन हंड्रेड, 1801 के टाइम के बाद से ही ब्रिटिशर्स पूरी तरह से उनके ऊपर कब्जा कर चुके थे और पूरा का पूरा रूल वही कर रहे थे। तो ऐसे में सिर्फ नवाब साहब को ही दोषी बनाना बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन दोषी तो ऑलरेडी हैं ही, साथ ही साथ ब्रिटिशर्स की जो, जो भी पॉलिसी थी वो भी इतनी जिम्मेदार थी अवध के लोगों के लिए। देखिए आगे क्या होता है। एक तरफ तो इन्होंने कहा Dalhousie ने कि भाई जो लोग हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए हम आपके यहाँ पर रूल करना स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन जो उनका रियल एम था वो एम ये था कि जो मैनचेस्टर से गुड आते थे, सामान आते थे, वो उसके लिए अवध एक बहुत बड़ा मार्केट था। हमने पहले भी आपके जब लखनऊ डिस्कस किया था तो देखा था कैसे विदेशों से जो भी सामान इंपोर्ट होता था वहाँ पे डिमांड ज़्यादा होती थी। वहाँ के लोग क्या थे, नवाबी लाइफ जी रहे थे, पैसे वाले लोग थे। तो मैनचेस्टर गुड के लिए एक बड़ा सा मार्केट था अवध।
इसीलिए जो इनका मेन एम था उसे कैसे भी करके उस पर कब्जा करना है, इसी के लिए इन्होंने कब्जा भी किया। और दूसरा साथ ही देखेंगे कि जो रॉ कॉटन का डिमांड था ब्रिटेन में, उसके लिए इन्होंने 1853 में जो बरार वाला एरिया है वो भी कैप्चर कर चुके थे। तो इनका मेन जो इम्पोर्टेंट एम यही था कि कैसे भी करके जो हमारा एक्सपोर्ट है या जो इम्पोर्ट है, जो ख़राब हो रहा है, जो डिस्ट्रॉय हो रहा है, जिससे हम प्रॉफिट नहीं ले पा रहे हैं, उसे फिर से रीगेन किया जाए। इसी कंटेक्स्ट में पूरा का पूरा अवध कैप्चर कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आकर जो हमारा चैप्टर 4 है, जो भी इंपॉर्टेंट सेक्शन या टॉपिक्स थे उसे हमने डिस्कस कर लिया। तो अगले वीडियो में हम चैप्टर 5 से स्टार्ट करेंगे। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching.
Current Affairs by Forum IAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.